नमस्कार विहारी नूज में आपका स्वागत है। मैं रत्मसेन भारती आज हम बात करेंगे राष्पती की जीवन सहेली के बारे में। साथे साथ राश्पती को मिलने वाली सुविधाओं के बारे में भारत में जैसे ही राश्पती का नाम सामने आता है तो लोग यही सोचते हैं कि आखिर राश्पती का बेतन कितना होगा। सासन की बाग दोर होती है आपके मन में यह विचार आता होगा कि राश्पती बनने के बाद उनका बेतन कितना होता है किस किस तरह की सुविधाओं मिलती है तो चलिए एक नजर दोड़ाते हैं राश्पती के बेतन के साथ साथ उनको मिलने वाली सुविधाओं के बारे में र से कि उसकी उम्र सीमा 35 साल होनी चाहिए साथ दोगसवा सधस के रूप में चुनाव के योग हो साथी साथ उसे भारत सरकार राज सरकार किसी संस्थानिक या पिर अन्य प्राधिकरन के अधिन लाब के किसी पद पर आसीन व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता है तो चलिए य चाहिए साथ उसका बेतन कितना होता है तो सबसे पहले बात करते हैं राशपती निवास के बारे में भारत में राश्पती का चुनाब जितने के बाद उवे दिल्ली के राश्पती भवन में रहते हैं बता दें कि दुनिया में किसी भी सरकार के प्रमुख का सबसे बड़ा निवास अस्थान जो है वो भारत के राश्पती के पास है बतादें कि इस राश्पती भवन को अजादी से पहले 22 राई के रहने के लिए बनाया गया था जो कि 320 एकड में फैला हुआ है इस भवन का निर्मान 1990 इस्वी में हुआ था राश्पती भवन के में बिल्डिंग में कुल 340 कमरे हैं इसमें राश्पती का अधिकारिक निवास स्वागत कच अधिती कच और कारजाले समिल है इसी राश्पती भवन के अंदर राश्पती उध्यान है अंगरक्चकों के लिए आवास कारजाले के लिए आवास अस्तवल के लिए आवास इस्तित है और इसके साथ साथ कई अन कारजाले भी हैं आपको बता दें कि राश्पति को छुटियों में घुमने जाने के लिए दो वकेशनर रीट्वीट मिलता है एक उत्तर भारत में तो वहीं दूसरा दक्षिन भारत में उत्तर भारत में सीमला के मसोबरा में दरीट्वीट बिल्डिंग में ठहरने का मौका मिलता है जो कि 10,628 बर्गपूट की उ इमारत को साल 1860 में बनाया गया था यह कुल 90 एकड़ में फैला हुआ है बतादें कि इस निल्वय भ्यमन में राश्पति साल भार में कम से कम एक बार जरूर आते हैं राश्पति को मिलने वाली तमाम सुभिधाओं में एक है उनका बाहन पुबे मर्सडीज मेवैक एस 600 पीवी जी सुरक्षा मिलती है बतादें कि पीवी जी भारती सास्तर बलों की एक सबसे सिनियर बलकी सबसे पुराने इकाई है बतादें कि यह गूर सवारी की एक मातर सेंड इकाई है कहा जाता है कि सांती के समय यह आपचारे कुरूप से कार्ज करता है लेकिन जब बात ज ज्यादा कितने ही ऐसे नौकर्सा हैं जिनका की बेतन उस समय हो गया ऐसे में साल 2017 में ही राश्पती का बेतन बढ़ा कर पांच लाख रुपिया कर दिया गया राश्पती को बेतन के अलावा कई अन्य तरह की भत्ता भी मिलता है जिसमें की मुक्ट चिकिस्ता आवास और उप पांच करूड रुपिय का खर्च किया जाता है अब बात कर लेते हैं राश्पती के रेटार्बेंड होने के बाद उन्हें किसके तरह की सुभिधाएं दी जाती है मिडिया में चल रही खबरों की माने तो राश्पती को एक दो सलाव पांस लाक रुपे प्रतिमाह पेंसन एक साथी के साथ मुप्त ट्रेन या फिर हवा या तरह जिसी सुभिधाएं उन्हें बहाल की जाती है यानि कि उन्हें मिवती है प्रतर असक कहलें कि राश्पती जो होता है वो भारत की राश्पती में सीधे तार पें हिस्सेदारी नहीं करता है लेकिन जब देश में अप मृइं बहाते हैं अभी हमने जाना राश्पती का क्या कार्ज है राश्पती जो है किस तरह से बनाए जाते हैं राश्पती कितना